नमस्कार दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube के चैनल में। दोस्तों, jio prime जब से आया है तब से बहुत सारे लोगों के मन में काफ़ी सारे डाउट हो रहे हैं और jio prime offer को लेकर काफ़ी कंफ्यूजन हो रहा है और ये कंफ्यूजन बढ़ता ही जा रहा है। और जो jio ने तीन सौ तीन रुपए का रिचार्ज का plan निकाला था, उसके अलावा और भी बहुत सारे रिचार्ज के ऑप्शन उन्होंने दे दिए हैं, जैसे उन्नीस रुपए से लेकर नौ सौ निन्यानवे रुपए तक के रिचार्ज के plan वो लेकर आ गए हैं और जिनकी वैलिडिटी एक दिन से लेकर पूरे तीन सौ साठ दिनों तक की है और काफ़ी सारे ऑप्शन दे दिए हैं और जिसको लेकर भी काफ़ी सारे लोग कंफ्यूज हो गए हैं। और, और दोस्तों, आपके मन में भी कई तरह के सवाल हो रहे होंगे। Jio Prime Membership लेते हैं तो हमें निन्यानवे रुपये देने के बाद क्या हमें हर महीने तीन सौ तीन रुपये का रिचार्ज करना ही होगा? क्या तीन सौ तीन रुपये के अलावा और भी कोई plan है? Jio Prime Membership लिया और रिचार्ज नहीं किया तो क्या होगा? एक मोबाइल में अगर jio Prime Membership को एक्टिवेट किया और अगर उस सिम को किसी दूसरे फ़ोन में लगाया तो क्या उसको लगा सकते हैं? क्या वो वर्क करेगा? क्या रात को हमें जो दो से पाँच बजे तक का अनलिमिटेड डाटा मिलता था उसका क्या होगा? क्या वो मिलेगा या नहीं मिलेगा? और अगर हमारा डाटा खत्म हो जाता है तो क्या करना होगा? jio ने अभी एक और offer निकाला है jio Prime मेंबर्स के लिए, buy one get one offer, तो वो plan क्या है? तो दोस्तों, इस तरह के सवाल आपके मन में जरूर उठ रहे होंगे। तो अगर आप अपने सवालों के जवाब चाहते हैं तो फिर ये वीडियो देखते रहिए, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद आपके सभी डाउट और कंफ्यूजन दूर हो जाएंगे। तो चलिए एक एक करके इन सवालों को देखते हैं। तो दोस्तों, सबसे बेसिक सवाल ये है कि jio Prime है क्या? ये jio की एक साल की मेंबरशिप है जो आप 99 रुपए देकर ले सकते हैं। इसको लेने के बाद आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलेंगे, जिसका फायदा आपको 31 मार्च 2018 तक पूरा एक साल तक मिलता रहेगा। और jio के आने वाले जो भी फ्यूचर में plan होंगे Jio Prime Membership के लिए, उसका फायदा आपको मिलेगा। और अगर आप Jio Prime Membership नहीं लेते हैं तो एक्स्ट्रा जो बेनिफिट मिलते हैं, जैसे इंटरनेट डेटा ज़्यादा मिलता है या और भी बहुत सारे बेनिफिट है, वो आपको नहीं मिलेंगे। दूसरा सबसे कॉमन सवाल है कि Jio Prime Membership हम कब तक ले सकते हैं और उसका प्राइस कितना है, उसको लेने के लिए हमें कितने रुपए देने पड़ेंगे। तो दोस्तों, Jio Prime Membership को आप 31 मार्च 2017 तक ले सकते हैं। इसके लिए मात्र आपको निन्यानवे रुपए देने पड़ेंगे। अब दोस्तों, एक और बहुत ही कॉमन सा सवाल है कि jio मेंबरशिप हमें कहाँ से लेना है, उसको कहाँ से ले सकते हैं। तो दोस्तों, jio मेंबरशिप को लेने के लिए आप jio की मोबाइल ऐप का यूज कर सकते हैं या फिर आप jio डॉट कॉम पर उनकी ऑफिशियल Website पर जाकर भी आप Jio Prime Membership के offer को ले सकते हैं। अगर आपको इन सब चीज़ों में परेशानी हो रही है तो आप अपने पास के jio स्टोर में जाकर भी इस मेंबरशिप को ले सकते हैं मात्र निन्यानवे रुपए देकर। और दोस्तों, jio मेंबरशिप को 99 रुपीज देकर कैसे एक्टिवेट करना है उसका भी वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिसको देखकर आप बहुत ही आसानी से Jio Prime Membership को ले सकते हैं। तो लिंक उसका नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आप उस वीडियो को देखकर बहुत ही आसानी से जान सकते हैं कि किस तरह से हमें Jio Prime Membership को एक्टिवेट करना है। अगला सवाल यह है कि jio की prime membership को लेना ज़रूरी है मतलब कंपलसरी है? नहीं दोस्तों, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप चाहें तो jio की prime मेंबरशिप ले सकते हैं या नहीं भी ले सकते हैं। अगर आप jio prime membership को लेते हैं तो आप थर्टी फ़र्स्ट मार्च 2017 के बाद jio prime membership के plan के बेनिफिट को ले सकते हैं। अगर आप jio prime membership को नहीं लेते हैं तो थर्टी फ़र्स्ट के बाद ऐसा हुआ कि आप कोई भी plan का रिचार्ज कर सकते हैं और फिर आपको उसी plan के हिसाब से डाटा या बेनिफिट मिलते रहेंगे। दोस्तों, अगला सवाल यह है कि अगर आप jio का नया सिम लेते हैं तो क्या आप jio prime membership को ले सकते हैं? जी हाँ दोस्तों, आप थर्टी फ़र्स्ट मार्च 2017 तक नया सिम लेकर आप jio prime membership को ले सकते हैं। दोस्तों, अगला सवाल यह है कि अगर हम jio prime membership को लेते हैं ninety नाइन रुपीज़ देकर तो उसके बाद हमें हर महीने तीन सौ तीन रुपए का रिचार्ज करना ही होगा मतलब वो कंपलसरी है। जी नहीं दोस्तों, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप कोई भी रिचार्ज करा सकते हैं। 303 रुपए से ज़्यादा का plan या उससे कम के plan भी हैं वहाँ पर। बहुत सारे plan आपको मिल जाएँगे। आप उनकी Website पर जाएँ, वहाँ पर आपको बहुत सारे plan मिल जाएँगे। एक दिन का plan है, तीन दिन का plan है, अट्ठाईस दिन का plan है, पूरे साल भर का plan है। यानी कि वो उन्नीस रुपए से लेकर बहुत सारे plan आपको मिल जाएँगे। नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे तक के उनके plan है तो आप कोई भी plan ले सकते हैं। ऐसा कुछ ज़रूरी नहीं है कि आपको 303 का ही रिचार्ज करना है। दोस्तों, अगला सवाल बहुत ही इंटरेस्टिंग है, वो ये है कि अगर आप jio prime membership को लेते हैं और 303 रुपए का रिचार्ज पहले महीने करते हैं तो क्या वो रिचार्ज हमें हर महीने करना पड़ेगा या हर महीने हम अलग अलग टाइप के रिचार्ज कर सकते हैं अलग अलग प्राइस के रिचार्ज कर सकते हैं? तो दोस्तों, मैं आपको बता दूँ कि ऐसा कुछ भी नहीं है कि अगर आपने पहले महीने तीन सौ तीन रुपए का कराया है तो हर महीने आपको तीन सौ तीन रुपए का ही रिचार्ज करना पड़ेगा। ऐसा कुछ भी नहीं है, आप पहले महीने किसी और, पहले महीने आप तीन सौ तीन रुपए का कराइए, अगले महीने उन्नीस रुपए का कराइए या अगले महीने चार सौ निन्यानवे रुपए का कराइए, वहाँ पर बहुत सारे offer हैं। नौ सौ निन्यानवे रुपए का है, एक हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए तक का है। आप हर महीने चेंज करते रह सकते हैं, कम का भी ज्यादा का भी, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ऐसा कुछ बाउंड नहीं लगा हुआ है कि आपको हर महीने तीन सौ तीन रुपए का ही रिचार्ज करना है या आपने जो फर्स्ट टाइम किया है वही आपको हर बार करना पड़ेगा, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, आप हर महीने चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगला सवाल यह है कि अगर हम अपने एक मोबाइल में jio prime membership को एक्टिवेट करते हैं तो क्या हम उस सिम को किसी और फोन में लगा सकते हैं या केवल उसी फोन में वो काम करेगा? तो दोस्तों, इसका जवाब यह है कि आप किसी भी फोन में उस सिम को लगा सकते हैं और जो भी plan आपने लिया है उसी हिसाब से आपको डाटा मिलेगा, तो आप किसी भी वॉल्टी फोन में उसको लगा सकते हैं, वो सब में काम करेगा। दोस्तों, अगला सवाल यह है कि जिनके पास jio के लाइफ वाले फोन है, लाइफ वाले फोन है, तो उसके लिए क्या कोई एक्स्ट्रा उनको बेनिफिट उसका मिलेगा? तो ऐसा कुछ भी नहीं है दोस्तों, आपका चाहे कोई भी फोन हो, सब अब सेम हो चुके हैं और सबके लिए एक ही offer है, जो उनका plan है वो उस हिसाब से सब फोन में एक बराबर काम करेगा। दोस्तों, अगला सवाल यह है कि अगर आप कोई भी plan लेते हैं, चाहे वो 303 का हो या कोई भी उनका plan लेते हैं और उसकी वैलिडिटी 28 दिन की है और उससे पहले अगर आपका डाटा खत्म हो जाता है तो क्या होगा? तो क्या होगा, क्या उसका कोई दूसरा तरीका है कि आपको डाटा कैसे मिले? तो दोस्तों, jio ने बूस्टर पैक करके निकाले हुए हैं जो कि ग्यारह रुपए से लेकर तीन सौ एक रुपए तक के plan है। ग्यारह रुपए में आपको पॉइंट वन जीबी यानी कि सौ एमबी डाटा मिलेगा और तीन सौ एक में आपको दस जीबी डाटा मिलेगा और इसकी वैलिडिटी आपके बेसिक plan के ऊपर डिपेंड करेगी। दोस्तों, एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल है और बहुत ही लोग जानना चाहते हैं इस चीज को कि अगर मान लीजिए आप jio Prime Membership को निन्यानवे रुपए देकर लेते हैं तो क्या रिचार्ज करना जरूरी है, यानी कि क्या आपको निन्यानवे रुपए देने के बाद तीन सौ तीन या कोई भी रिचार्ज करने की जरूरत है? तो मैं आपको बता दूं, जी नहीं दोस्तों, ऐसा कुछ भी जरूरी नहीं है। आपके पास नब्बे दिन का टाइम है। अगर आप नब्बे दिन के अंदर कोई भी रिचार्ज नहीं करते हैं तो आपका सिम जो है वो डीएक्टिवेट हो जाएगा और उन नब्बे दिन के अंदर आपके पास इनकमिंग कॉल आएगी और आउटगोइंग तो वैसे भी आप नहीं कर सकते क्योंकि आपके पास कोई plan नहीं है। तो ऐसा नहीं है कि आपने अगर निन्यानवे रुपए का लिया तो आपको तुरंत तीन सौ तीन का या कोई भी रिचार्ज करने की जरूरत है। आपके पास नब्बे दिन का टाइम है, अगर आप नहीं करते हैं तो फिर आपको प्रॉब्लम हो सकती है। दोस्तों, अभी jio ने एक और offer को निकाला है जिसका नाम है buy one get one free. तो दोस्तों, ये buy one get one free क्या है? ये jio का prime मेंबर्स के लिए एक offer है जिसका नाम है buy one get one free. इसमें यह है कि अगर आप तीन सौ तीन या चार सौ निन्यानवे रुपए का plan लेते हैं तो आपको तीन सौ तीन रुपए के plan पर पाँच जीबी डेटा एक्स्ट्रा मिलेगा और चार सौ निन्यानवे रुपए या उससे ज्यादा के रिचार्ज करने पर आपको दस जीबी डेटा फ्री एक्स्ट्रा मिलेगा पहली बार। तो दोस्तों, अब बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल जो बहुत सारे लोग जानना चाहते हैं कि हमें जो रात को दो से पाँच बजे तक जो अनलिमिटेड डेटा मिलता था उसका क्या होगा, क्या वो मिलेगा? तो दोस्तों, इसका जवाब है कि दोस्तों अब इस तरह का कुछ भी नहीं है। हैप्पी आवर जिन्हें हम कहते थे jio हैप्पी आवर, वो हमें अभी नहीं मिलेंगे और जो भी डेटा हमको मिलेगा वो दिन हो चाहे रात हो सब सेम रहेगा, कुछ फर्क नहीं है। और रात में जैसा अनलिमिटेड डेटा हमें दो से पाँच बजे तक मिलता था वो अब नहीं मिलेगा। अब केवल हमें उतना ही डेटा मिलेगा जो हमारे plan में होगा और जो हम plan हमने रिचार्ज किया होगा उसी हिसाब से हमें मिलेगा दिन रात, और ऐसा कुछ नहीं है। दोस्तों, और कुछ लोग ये भी जानना चाहते हैं कि अगर मान लीजिए उनका डेटा खत्म हो जाता है लेकिन उनके plan की वैलिडिटी रहती है तो क्या वो कॉल कर पाएंगे? तो दोस्तों, जैसा कि हम सब जानते हैं कि जब भी हम jio पर कॉल करते हैं तो वो इंटरनेट का यूज़ होता है, डेटा का यूज़ करता है हमारी कॉल के लिए। तो दोस्तों, आप, आप सोचेंगे कि आप कॉल नहीं कर पाएंगे, ऐसा नहीं है। अगर आपका डेटा ख़त्म हो जाता है तब भी, भी आप फ्री कॉल कर सकते हैं, चाहे बस आपके plan की वैलिडिटी होनी चाहिए। दोस्तों, अब एक आखिरी सवाल और लोग हमसे पूछते हैं क्या हमें jio prime को लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो दोस्तों, मैं अपने हिसाब से बोलूं तो हमें jio prime plan को लेना चाहिए, क्योंकि अगर आप उनके जो भी पैक्स को देखेंगे वो jio prime वालों को ज़्यादा बेनिफिट मिल रहा है, डेटा उनको ज़्यादा मिल रहा है, ऑलमोस्ट डबल, और उसकी वैलिडिटी में भी काफ़ी ज़्यादा फ़र्क है। दोस्तों, यहाँ पर अगर आप देखें तो जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पर तीन सौ तीन रुपये का plan देखता हूँ तो जो jio prime वालों को है उनको अट्ठाईस जीबी डेटा मिलेगा, यानी कि वन जीबी डेली, और जो नॉन prime मेंबरशिप वाले रहेंगे उनको केवल 2.5 जीबी डेटा मिलेगा। तो काफ़ी ज़्यादा फ़र्क है डेटा में। और इसके अलावा और भी बहुत सारे plan हैं। नौ सौ निन्यानवे वाला plan लेता हूँ तो इसमें आप देख सकते हैं कि jio prime वाले को इसमें साठ जीबी डेटा मिलेगा और जो नॉन jio prime वाले रहेंगे उनको केवल बारह पॉइंट फाइव जीबी डेटा मिलेगा, यानी कि बहुत ही ज़्यादा फ़र्क है। और अगर इसके नीचे हम स्क्रॉल डाउन करें तो दोस्तों इसमें वैलिडिटी का आप देखें तो यहाँ पर jio prime वाले को, jio prime वाले को 60 दिन की वैलिडिटी मिलती है और जबकि दूसरे नॉन jio prime वाले को इसमें केवल 30 दिन की वैलिडिटी मिलती है। तो और भी बहुत सारे फ़र्क हैं और काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट हैं jio prime मेंबर्स के लिए। और दूसरी कंपनियों से कंपेयर करें तो इसके दोनों ही plan बहुत अच्छे हैं, चाहे आप jio prime लें या ना लें, बट jio prime लेंगे तो काफ़ी ज़्यादा आपको बेनिफिट मिलेंगे। और मैं समझता हूँ कि मैंने बहुत सारे सवालों को कवर कर लिया है। अगर इसके अलावा भी अगर आपका कोई सवाल है तो आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी तुरंत हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसमें बहुत ही काम की वीडियो हमेशा आती रहती है। तो अभी तुरंत आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे जुड़ जाइए। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए और लाइफ एंजॉय करिए।